पहली बार हम निकले हैं घर से किसी अनजान के संग हो।
Radio Adda.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त RJ Dileep Singh। आप देख और सुन रहे हैं Radio ADDA एंटरटेनमेंट का अड्डा और Radio ADDA की मैजिकल जर्नी में आप सभी का स्वागत है। मैजिकल इसलिए कि संगीत का जादू सर चढ़कर बोलता है और संगीत की दुनिया की जो शुरुआत हुई थी वो काफ़ी पहले हुई थी और जब आगे का सफ़र बढ़ा तो उसमें कई फिल्में आए, कई ऐसे सिंगर्स आए, कई ऐसे कई ऐसे म्यूजिक डायरेक्टर्स आए और कई ऐसी फिल्में आई जिन्होंने अपना एक मुकाम बनाया और उन फिल्मों ने कई लोगों को एस्टैब्लिश किया और कई लोगों को एक पहचान दिलाई। तो हम आज बात कर रहे हैं एक ऐसी हस्ती से जो हमारे बीच में है, जो हमारे साथ Radio ADDA के स्टूडियो में मौजूद हैं, जिनको हम गुंजा के नाम से जानते हैं, यानी कि फिल्म nadiya ke par film actress Sadhna Singh से मुलाकात कर रहे हैं। तो साधना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है Radio ADDA के स्टूडियो में।
नमस्ते।
और दर्शक आपसे मिलने के लिए आतुर थे।
हेलो। <laughs> हेलो एवरीवन, नमस्ते। आज आपसे रूबरू हुई हूँ, देखिए क्या पूछते हैं।
<laughs> मैम, सवाल तो उन्हीं के हैं, मैं सिर्फ एक ज़रिया हूँ कि आ, उनके जो सवाल हैं मैं आप तक पहुँचा सकूँ।
हम्म
तो बहुत सारे लोगों को सवाल थे कि आ, nadiya ke par जब फिल्म बनी तो वो जौनपुर में बनी और जौनपुर में जब शूटिंग ख़त्म हुई तो बहुत सारे लोगों के आँख में आंसू आ गए थे, ऐसा मैंने पढ़ा था और लोगों ने बताया था।
हम्म। नहीं, अच्छा खासा रो रहे थे।
हाँ, तो उस दौरान आपको क्या गांव छोड़ने का मन कर रहा है, कर रहा था?
नहीं नहीं, सच्ची बताएं बिल्कुल मन नहीं कर रहा था।
जी
और अटैचमेंट हो जाती है ना किसी से भी, और जब आप एक महीने साथ रहते हैं, उसी एनवायरनमेंट में रहते हैं, तो उनके आंसू आए तो ऐसा नहीं कि मेरे आंसू नहीं आए।
जी जी हम्म जी बिल्कुल सही बात है।
हाँ
वो एक टाइम मोमेंट होता है, एक जब हम किसी के साथ ज़्यादा टाइम गुजारते हैं तो अटैचमेंट हो ही जाता है।
हम्म हम्म।
तो अटैचमेंट से जुड़ा एक सवाल और है कि जब सूरज बड़जात्या जी के पिताजी ताराचंद बड़जात्या जी ने जब ये फिल्म बनाई और सारे उस टाइम पे जो क्रू मेंबर्स थे काफ़ी आपसे कनेक्टेड थे और वो भी बहुत कनेक्टेड थे, तो उनके साथ आपका जो केमिस्ट्री थी उस फिल्म की कैसी रही?
आप एक्चुअली राजबाबू की बात कर रहे हैं ना?
जी जी जी।
हाँ, क्योंकि तारा चंद बड़जात्या जी उस उस टाइम नहीं थे।
अच्छा।
तो राजकुमार बड़जात्या जो थे वो बहुत सॉफ्ट स्पोकन, अभी उनका निधन हुआ कुछ महीनों पहले।
जी। जी।
हाँ, तो उनसे बॉन्ड मतलब जो भी बात होती थी उन्हीं से होती थी, और जो उनके दिमाग में खाका था और वो जिस तरह से रिस्पेक्ट देते थे एक डायरेक्टर को, पूरी तरह से छोड़ दिया उन्होंने।
हम्म जी। हम्म जी।
जैसे कि, और उन दिनों फ़ोन्स नहीं होते थे तो हम लोग जौनपुर से केराकत और विजयपुर गांव गए थे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म, जी।
शूट वहाँ हुई थी। तो मुझे तो वहीं पे रख लिया गया
आओ।
गांव में। बाकी सब लोग सचिन वगैरह सब जाते थे।
हाँ हाँ। अच्छा।
गेस्ट गेस्ट हाउस था वहाँ का जौनपुर का।
हम्म हम्म
और मुझे क्योंकि मैं नहीं थी तो मुझे बोला गया कि तुमको सीखना है बहुत कुछ तो तुम यहीं रहो।
जी।
और उस टाइम लाइट नहीं थी उस घर घर घरों में ना दिए जलते थे।
हम्म हम्म हम्म, जी।
तो बस एक उन्होंने इंतज़ाम कराया हुआ था ये टॉयलेट का कि भाई ये एक ठीक ठाक टॉयलेट हो।
हम्म। हम्म। जी।
और बाकी मैं अंधेरे में ही सब काम होता था शाम के बाद।
अरे तो वो जो एक ज़माना था मुंबई से चल के गांव में गई, गांव का जो सर्वाइवल होता है बहुत ही मुश्किल होता है जो मुंबई से जाता है उसके लिए।
हाँ हाँ
और लाइट नहीं थी और उस टाइम पे हालांकि लाइट उधर बाद में आई एटी थ्री एटी फोर के टाइम पे, लेकिन जो गांव में सर्वाइवल होता है थोड़ा मुश्किल होता है।
हाँ। बाद में उस उस वक्त नहीं थे।
तो आपको वो जर्नी कैसी रही यहाँ से वहाँ तक का?
एक्चुअली मैं बहुत एडजस्टिंग थी शुरू से ही।
हम्म।
तो मुझे गांव देखने का इतना एक्साइटमेंट था कि मुझे लग रहा था कि जैसे गई तो दादा ने बोला चप्पल वप्पल उतार दो, ऐसे ही घुमा करो तुम।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो वो फ्रीडम मिल गई और एक अलग एटमॉस्फेयर मिला तो मुझे बहुत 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 अच्छा लगा क्योंकि मैं चाहती थी कोई गांव देखना।
हम्म। तो आ, ये जो फिल्म थी nadiya ke par, इसमें जब आ, कास्टिंग की गई तो उन्होंने क्या आपके अंदर देखा कि वो चोटी वाली गुंजा क्या उनको वहां पे नजर आ गई थी?
हाँ नहीं एक्चुअली बात तो ये है कि गोविंद मुनीस जिन्होंने बनाई है उनको बड़ा ब्रेक मिल रहा था राष्ट्रीय से, और राष्ट्रीय के लिए उन्होंने बहुत काम किया था, दोस्ती वोस्ती सब उन्होंने लिखी थी।
जी। जी। जी जी। जी।
तो सत्यन बोस के वो को डायरेक्टर थे उनके साथ, तो ये इतना बड़ा मौका मिल रहा था।
अच्छा। हम्म।
और मेरी सिस्टर जो है उनकी फिल्म में काम कर रही थी, पायल की झनकार।
अच्छा। ओ।
तो मैं उसके साथ कुछ पंद्रह बीस दिन के लिए बॉम्बे आई थी, बॉम्बे बिताने, टाइम बिताने के लिए, बॉम्बे देखने के लिए।
अच्छा। हम्म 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 हम्म, जी।
और बात चल रही थी मेरी सिस्टर की और सचिन की गुंजा के लिए।
हम्म। ओ। अच्छा।
तो उनको पूरा गुंजा उन्होंने घोट लिया था।
हम्म।
फिर मुझे लगा, मुझे क्या लगा, मुझे बाद में हम लोग को लगा कि उनके हिसाब से वो ऑलरेडी एक फिल्म कर रही थी पायल की झनकार, तो सेम टाइम पे मतलब वो रिपीट नहीं करना चाह रहे थे।
हम्म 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 हम्म, जी। ओके।
तो जब मैं आई तो मेरी सिस्टर को ये लगा कि ठीक है मैं नहीं तो मेरी बहन से ही।
हम्म
है ना? तो जैसे ही मैं आई तो उनकी दादा से क्या बात हुई मुझे मालूम नहीं।
जी।
पंद्रह बीस दिन उन्होंने अच्छा क्योंकि साथ में जाना पड़ता था शूट पे, और मुझे बहुत शूट वूट तो क्या मैं बाहर ही घूमती रहती थी।
जी। हम्म। अच्छा।
मुझे याद है उसी वक्त शायद नीतू सिंह की शादी होने वाली थी, वो भी जा रही थी।
ओ।
तो मुझे कभी ऐसा क्रेज़ किसी के लिए नहीं था कि इसको देखो उसको देखो।
हम्म।
जैसे बॉम्बे के लिए भी, बॉम्बे आने के बाद भी जिनके यहाँ हम ठहरे थे कि उन्होंने कहा चलो हम त्रिशूल की शूट शूट दिखाते हैं तुमको, और लेकिन मैंने कहा नहीं मुझे समुंदर दिखा दो, बस मेरे लिए वो काफ़ी है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो आई थी तो मेरी दीदी ने भी थोड़ा बताया कि उसको पॉइंट ऑफ व्यू लेके दादा ने मुझे ऑब्ज़र्व किया कुछ दस पंद्रह दिन के लिए, तब उनको लगा कि ये तो है Gunja ही है।
हम्म। अच्छा। तो ये जो लैंग्वेज थी ये भोजपुरी अवधी मिक्स्ड लैंग्वेज थी और जब आप तो ठहरी पंजाबी, तो ये लैंग्वेज सीखने में आपको कितना टाइम लगा?
हाँ देखिए, मैं पंजाबी तो हूँ लेकिन पैदाइश मेरी बनारस में है, तो हम जितने अपने घर के स्टाफ हैं उनसे तो यही सब बोलते थे हम लोग।
जी। ओ। हम्म। हाँ।
वो तो बिल्कुल ही। और दूसरी बात, राजकुमार जी बोल, उनको बहुत बुरा लगता था जब कोई बोले ये भोजपुरी फिल्म नहीं है, ये हिंदी फिल्म है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
आप गंगा जमुना को भोजपुरी फिल्म नहीं कहेंगे, आप लगान को भी भोजपुरी फिल्म नहीं कहेंगे।
जी बिल्कुल। नहीं कहेंगे, प्लॉट है वहाँ का।
जस्ट हाँ, आपका बैकग्राउंड या जो आपका बैकड्रॉप है वो गांव का है, तो उसको आप भोजपुरी कैसे कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। जी। नहीं कह जी।
और इनफैक्ट इसमें कोई भी लैंग्वेज नहीं थी पूरी फिल्म में।
हम्म।
क्या हुआ उसकी जगह का हुआ, हाँ, और क्यों हुआ काहे, उसके अलावा कुछ भी नहीं है उसमें।
हम्म। हम्म। जी।
अगर अब आप देखो तो, क्योंकि मैं यूपी से थी तो बल्कि पंजाबी नहीं आती थी उस वक्त मुझे, तो I think उससे भी फ़र्क पड़ गया।
हाँ, लेकिन वो टोन पकड़ना वहाँ की। हम्म। <laughs> जी।
पंजाबी मैंने बाद में कानपुर आके अपनी फ्रेंड से सीखी।
अच्छा, तो आप लोगों को जैसे कि अब पता चला कि अ, बहुत सारे लोग ये जानते हैं कि अ, sadhna Singh पंजाबी हैं, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि Sadhna Singh बिहार से हैं, तो आपस में सब ये जो ताना बाना है वो अपने हिसाब से बुनते रहते हैं, लेकिन जो रियलिटी है वो पर्दे के पीछे की कहानी और रियलिटी में कुछ और होता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो कुछ सच्चाई, कुछ कहानियाँ हम और लेके आए हैं जो आपको मज़ा आएगा सुन के। तो आ, मैम आगे हम बढ़ते हैं तो हम आ, सचिन पिलगांवकर जी जो आपके को एक्टर थे और ये जो जोड़ी थी आपकी और उनकी इस फिल्म में कमाल की जोड़ी, बिल्कुल लग ही नहीं रहा था कि वो नदिया के पार की फिल्म की शूटिंग चल रही है।
हम्म।
लग रहा था कि रियलिटी में कोई ऐसा गांव है और जहाँ पे ये दो कैरेक्टर्स रहते हैं और दो कैरेक्टर्स को देख के जो उस टाइम पे और आज की जनरेशन बहुत ही रिलेट करती है अपने आप को, जो यूपी और बिहार के जो लोग हैं। तो हाँ, ढूंढ रहे हैं।
कुछ लोग तो अभी मुझे वहाँ ढूंढ रहे हैं।
इनफैक्ट मैसेजेस आए हुए हैं कि जिस गांव में आपकी शूटिंग है आप वहाँ पे आइए, कम से कम हमसे मिलिए।
विजयपुर गांव जो है, जहाँ पे शूट हुआ है, जहाँ पे वो नदी है, मुझे लगता है मेरे फैंस जितने हैं उन सबसे ज़्यादा मेरी इच्छा है कि मैं वहाँ जाऊँ, लेकिन अब जाऊँ तो जाऊँ कैसे?
जी। हम्म। जी। क्या बात।
कोई हाँ, कोई माध्यम नहीं है।
माध्यम। हम्म।
तो मुझे लगता है कोई शो अगर ऑर्गेनाइज करे, मैंने आपको भी बोला, तो उसमें क्या होता है कि एक हम सिक्योरिटी के साथ जाते हैं, पहले की तरह तो नहीं है लड़ो के अपना निकाली चप्पल चले गए।
जी। जी बिल्कुल। हम्म हम्म। और काफ़ी लोग अभी बदल गए होंगे जो उस टाइम पे शूट पे रहे होंगे, अभी पता नहीं कहाँ पे होंगे।
बदल हाँ हाँ तो लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ दर्शकों से कि कई लोग ये सवाल पूछते हैं मुझसे, आपका दिल नहीं करता, आप तो भूल गए।
हम्म। हम्म हम्म, हाँ।
भूल तो जाने की बात ही नहीं होती, मेरा दिल बहुत करता है जाने का वहाँ पे, एक बार सब कुछ देखने का दिल करता है।
बिल्कुल।
तो वो तो मैंने बताया, इसीलिए ऐसे ही संभव है कि अगर आप लोग,
जी। बिल्कुल, अगर आप कोई प्लान कर रहे हैं, अगर मैम को इनवाइट करते हैं तो ज़रूर जाएँगे।
आपके बीच में अगर कोई ऑर्गेनाइजर है तो आप लोग शुरू कीजिए।
हम्म। <laughs> बिल्कुल।
हाँ।
तो मैम आते हैं इस फिल्म के बारे में, जो आ, फिल्म nadiya ke par का जो सबसे पसंदीदा सॉन्ग है, आप जो गुनगुनाती हैं और गाती हैं, वो कौन सा है?
देखिए, कौन दिशा में बहुत पॉपुलर है और मैं मुझे मेरी फिल्म का गाना है और इस बार तो बहुत ही पॉपुलर, कमाल कर दिया उसने 42 इयर्स के बाद इस तरह से।
जी। जी। हाँ, क्या बात है, फिर से एक बार वापस।
हाँ, लेकिन मेरा <clears throat> अपनी पर्सनल है गुंजा रे चंदन,
हम्म। गुंजा रे चंदन। और चलिए इस फिल्म का सॉन्ग हम ज़रूर इस इंटरव्यू के बीच में प्ले करेंगे।
जो दीजिए। हाँ,
और कुछ लोगों के सवाल आए हुए हैं मेरे पास जो आपसे सवाल पूछना चाह रहे थे काफ़ी दिन से और उन्होंने भेजा भी है, जिसमें प्रिया गोगिया है, उन्होंने पूछा कि बहुत ही प्यारा सा सवाल, बहुत ही मासूम सा सवाल है बच्चों वाला, कि आपका फेवरेट कार्टून कैरेक्टर कौन सा है?
Tom and Jerry.
Tom and Jerry. और गीतेश भारद्वाज हैं, पूछती हैं कि नाइन्टीज़ के सिनेमा में और 2003 के सिनेमा में कितना डिफरेंस आया?
मुझे लगता है नाइन्टीज़ में ज़्यादा कचरा ही आया है ना।
हाँ।
अगर देखें गानों की तरह से या फिल्म प्लॉट कुछ होता ही नहीं था।
जी। हम्म।
श्रीदेवी जी थी उस टाइम आए थे तो बहुत वो शैलो फिल्म्स बनती थी।
जी। जी।
तो अब जो है, जो ये पूरा सिनेरियो चेंज हुआ उससे क्या थ्री इडियट्स या वो अपना लगान, ये सब फिल्में जो आई ना, तब लोग अब वापस ना गांव की तरफ मुड़ गए, हमारी जो रूट है वहाँ पे आना चाह रहे हैं।
जी। लगान। जी। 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 हम्म। जी।
तो मुझे लगता है कि ये वक्त अच्छा है आफ्टर 2003, बट वो तो बहुत ही बुरा टाइम था।
एक और सवाल है, शुभा जाधव पूछती हैं कि what is your view on today's cinema and today's generation, which actor और एक्ट्रेस do you like? कौन सा एक्टर एक्ट्रेस है जिसको आप आज के टाइम में ज़्यादा पसंद करती हैं?
आ, मैं पसंद भी करती हूँ और रिस्पेक्ट भी करती हूँ, वो है आमिर खान और आलिया भट्ट।
जी। क्या बात है। किरदार वाली गुंजा और वास्तविक जो Sadhna Singh है उनमें क्या फ़र्क है? ये क्वेश्चन किया है प्रियंका चंद्र जो कि पुणे से है।
अच्छा, आपको ताजुब होगा कि कुछ भी फ़र्क नहीं है।
हाँ।
गुंजा अगर आप वो फिल्म देख देखते हैं ना तो उसमें कुछ कुछ ऐसे सीन्स थे जो कि मेरे मेरे साथ जुड़े हुए थे फिल्म से पहले, जो मैंने दादा को बताया और उन्होंने लगा दिया।
जी। अच्छा। हम्म।
जैसे वो हो, होली वाला सीन था, मुंह बिगाड़ देती हूँ, प्रैंक करती हूँ, वो एक्चुअल में मैंने किया था अपनी मेरी फ्रेंड है उनके उसके भाई के साथ, और वो उठ के बहुत हड़बड़ा गया था कि ये क्या किसने कब लगाया है, मैं इतनी गहरी नींद में सोया था, तो उन्होंने डाल दिया वो।
अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 ओके।
और एक एक दो सीन और और जैसे मैं बक बोलती थी तो जो जो अच्छा उनको लगा, हाँ बस यही फ़र्क फ़र्क तो यही है कि हम शहर से जाते हैं तो वो गुंजा कैरेक्टर इतना स्ट्रांग बन गया है कि लोग वही साड़ी, कहीं ने तो किसी ने लिखा था वो वाली साड़ी पहन के आप शूट कीजिए, कौन दिशा में लेके, मैंने कहा कहाँ से लेके आऊँगी मैं बयालीस साल के बाद वो साड़ी।
हम्म। हाँ। हम्म। <laughs> हाँ। <laughs> वाली साड़ी। बोलिए आप लोग गिफ्ट कर दीजिए वाली साड़ी।
और हाँ, और कई लोग बोलते हैं, जो मैं बताना चाहूँगी कि आप ये nadiya ke par टू क्यों नहीं बनाती?
हम्म।
मैं प्रोड्यूसर नहीं हूँ, मैं सिर्फ आर्टिस्ट हूँ, मेरा काम है काम करना।
हम्म। <laughs> जी।
बीच में उन्होंने प्लान किया था मुझे और सचिन को लेके, हाँ, लेकिन वो बात बढ़ नहीं पाई क्योंकि उन्होंने ऐसी ही फिल्म एक्सपेरिमेंट की थी अखियों के झरोखे, सचिन और रंजीता को लेके, वो फ्लॉप हुई तो मैं ये वाली फिल्म का चांस ही ख़त्म हो गया।
हम्म। अच्छा। अच्छा। ओके। क्या बात। अच्छा मैम, इसके बाद आ, क्या कभी राजश्री ने आपको फिर से अप्रोच किया किसी फिल्म के लिए?
नहीं, क्योंकि शादी कर ली थी मैंने, है ना, एक जब वो बना रहे थे हम आपके हैं कौन, तो मुझे नहीं मालूम कितना सच है कितना गलत, because किसी ने कहा था वो बड़ी बहन के लिए आपको सोचते थे, हाँ मतलब तो मैंने हाँ, तो लेकिन फिर राजबाबू मुझे एक पार्टी में मिले तो उन्होंने देख लिया कि भाई ये तो प्रेग्नेंट है <laughs> तो बात नहीं बनी होगी, लेकिन उन्होंने ये ज़रूर बोला था कि वो जो आप बक बोलती है ना उसका हमको कुछ तोड़ नहीं मिल रहा है वैसा हिंदी में, तो वो कर माधुरी कहती है हाँ हाँ जो, तो फिर वो उन्होंने डाला।
हाँ। हम्म। जी। अच्छा। माधुरी दीक्षित की बड़ी बहन के लिए। अच्छा। हम्म। हाँ। हम्म हम्म अच्छा। एक सवाल है, हरमीत आनंद पूछती है दिल्ली से कि ये जो गाना था होली का जोगी जीवा, तो वो करने में कितना मज़ा है आपको?
हम्म, हम्म।
हमें तो देखने में बहुत मज़ा आता है, तो इनके गाने के बिना हमारी होली अधूरी रहती है।
हाँ, और ये गाना भी जो इस बार होली में चला है, बहुत मतलब लगा बयालीस साल के बाद कहाँ से उमड़ के आ गया ये गाना, बहुत चला।
जी। बिल्कुल।
मैं सिक्किम में शूट कर रही थी और जो लोग शूट कर रहे थे, कर करके भेज रहे थे, तो वो रिक्वेस्ट कर रहे थे अपनी स्टोरी में डालिए, कईयों का डाल पाई, कईयों का नहीं डाल पाई।
हम्म। हम्म। जी। इसको तो कोरियोग्राफ वैसे प्रॉपर किया नहीं गया होगा?
नहीं नहीं, कोरियोग्राफ आप बिलीव, सचिन का बहुत हाथ है इसमें।
हम्म। हाँ।
हाँ, सचिन ने किया था। नहीं, हमारे कोरियोग्राफर भी थे, आ, उनसे काफ़ी वो डंडा अंडा खाई थी मैं पैर में, क्योंकि मुझे लगा, मुझे पहले से ही डिसाइड कर लिया मैंने कि मैं डांस नहीं कर पाऊँगी।
जी। <laughs> हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो बोले ऐसे कैसे हो सकता है, एक बहन डांसर है, ये दूसरी डांस नहीं कर पाएगी।
हम्म। हम्म।
वो चीज़ अब जाके एक्सप्लोर कर रही हूँ मैं। लेकिन ये था कि जैसे भी एक स्टेप था जो मैं नहीं कर पा रही थी, परेशान हो गई थी मैं बहुत।
हम्म। अच्छा।
तो उन्होंने कैसे तुम नहीं करोगी, क्योंकि जो शीला है डेविड, जो शीला डेविड, तो उन्होंने सीखा हुआ था, तो उनको भी बोलते थे मूवमेंट कम थोड़ा करो, बहुत ज़्यादा करती हो।
हम्म जी। शीला डेविड हाँ। हम्म।
और मुझे तो बोले आएगा, मैंने कहा नहीं आएगा, वो एक ताली वाला था ऐसे ऐसे करके।
हाँ।
लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं तुमको करना ही है, हम चेंज नहीं करेंगे। तो इस तरह से मारपीट के काम करे। तो लेकिन मुझे बहुत मज़ा आया।
<laughs> फाइनली हाँ।
अच्छा, मेरा वाला पोर्शन है ना, वो बॉम्बे में हुआ, चांदीवली स्टूडियो में।
हाँ। अच्छा। ओ अच्छा दो पार्ट में उसको शूट किया गया।
हाँ, दो बट, हाँ, जितना सचिन का था मेल वर्जन सब वहाँ किया, और वो ऐसे मिलाया कि पता भी नहीं चलता है ना।
हाँ हाँ। क्या बात है अमेजिंग मतलब पता नहीं चल रहा कोई भी गेस नहीं कर सकता कि टू पार्ट्स में वो सॉन्ग शूट हुआ है।
हाँ।
और कंटिन्यूटी जर्क कितना ज़्यादा लोग <laughs> लेकिन कोई ये गेस नहीं कर सकता।
<laughs> चांदीवली, हाँ।
ये आपने बताया तो देखो आज आपको ये सच्चाई पता चल गई। ये गाना जो है दो पार्ट में शूट हुआ है और आप लोग अब उस पर जाके गाना एक बार फिर से ज़रूर देखिए।
हम्म।
और एक सवाल है फिर से वही सवाल है जो ट्रेंडिंग सॉन्ग nadiya ke par जो अभी चल रहा है उसके लिए आप क्या कहेंगी?
हम्म। मुझे मतलब समझ नहीं आया शुरू में कि ये क्या हो रहा है, मतलब एक एक के बाद एक के बाद एक के बाद जितने वीडियोस देख रही हूँ मैं, जो ये जोगी जी चल रहा है, जोगी जी चल रहा है, हर जगह, मतलब मैं, मुझे लगता है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा था कि जोगी जी चल रहा था।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो मैंने भी बोला कि चलो मेरा भी गाना है, तो शूट करके आई थकी हुई, सोने से पहले मैंने कहा चलो मैं भी गा लेती हूँ एक आध लाइन।
हम्म <laughs>
और मुझे ऑफ कोर्स मुझे बड़ा अच्छा लगा कि एक चीज़ को इतनी अच्छी तरह मतलब लोगों ने हाथ में लिया चालीस साल बयालीस साल के बाद, तो वो ताज्जुब की बात थी मेरे लिए।
जी। तो अभी अगर वो सॉन्ग आपको अप्रोच करते हैं वो कि चलिए हमारे साथ उसी सॉन्ग पे फिर से शूट करें तो आपका क्या रिएक्शन रहेगा?
मैं देखूंगी कि वो किस तरह से उन्होंने उसको सोचा है, कैसे बनाने का सोचा है, वो वो चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी है, है ना।
हम्म। जी।
जिस इन लोगों ने तो जो बोला था वो मुझे सूट नहीं किया, लेकिन अच्छा है, मैं उनके लिए भी दुआएं मांगती हूँ कि इतना मैंने लिखा भी, thanks for making it so big.
जी।
ना तो हाँ,
Great, super. तो मैम एक क्वेश्चन ज़रा हट के है, अ, कुछ लोगों ने पूछा था कि मेकअप और अ, जो आज की जो दुनिया है प्लास्टिक सर्जरी की, जो आज की एक्ट्रेसेस करवा रही हैं, क्या आपने कभी इस ग्लैमर की दुनिया में आप ऑलरेडी बहुत पहले से हैं, तो कभी आपने सोचा नहीं कि मैं अपने आप को मेंटेन रखने के लिए ये सब इन सब चीज़ों का सहारा लूँ?
पहले तो ये सब कुछ हुआ नहीं करता था।
जी।
और जहाँ तक मेंटेन करने की बात है, फिगर आपका बॉडी है, ये यही आपका प्रोडक्ट है ना, जिस आप और क्या ऑफर करते हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
तो ये मैंने शुरू से ठाना हुआ था, मैं माँ का रोल करूँ, नानी का रोल करूँ, दादी का रोल करूँ, लेकिन मुझे मोटा नहीं होना है।
हम्म। <laughs>
रही मेकअप की मेकअप की बात, तो वो आजकल लड़कियाँ जो अच्छी अच्छी खासी होती हैं, जिनको कुछ ज़रूरत नहीं है, वो भी मेकअप करती हैं।
जी। हाँ।
तो मेरी जैसे भांजियाँ, भतीजियाँ, मेरी अपनी बेटी, अरे क्यों कर रहे हो, लेकिन नहीं, उनको मेकअप करना है बस।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म।
तो मेकअप तो ऐसी चीज़ थी जो बिगड़ी हुई चीज़ को बनाने के लिए कहते हैं ना हम लोग, उसको एनहांस बना, इनहेंस करने के लिए।
अब तो ऑलरेडी जब जो बना हुआ है वो <laughs> जी।
लेकिन जहाँ तक आप शायद वो बोटॉक्स और ये सब जो, हाँ, अगर आप इस मतलब सबकी ये है चॉइस अपनी, अगर आ, हम थोड़े से अच्छे लग सकते हैं और कुछ सेफ है सब कुछ और अच्छा, तो मुझे लगता है कोई इसमें छुपाने की बात नहीं, किसी को बताने की बात नहीं।
हाँ, एग्जैक्टली। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म,
जिसका जब आईब्रोज बनाने शुरू हुए थे ना, तो डर के मारे ऐसे करके घर आई मैं।
जी। <laughs>
तो वही वही स्थिति है कि जैसे अब वो इतनी आम बन गई है और हमारी लाइन में आपको अच्छा दिखना है, अच्छा लगना है, और उसके लिए थोड़ा बहुत, हाँ, लेकिन वो थोड़ा बहुत कितना होता है मालूम नहीं।
हम्म, जी।
कई लोग ने तो ऐसे करा के रखा है ना कि मतलब लगता है कि प्लास्टिक उठा के मुंह मुंह रख दिया है। और स्पेशली एक्टर्स को ज़्यादा नहीं कराना चाहिए, क्योंकि आपका काम ही एक्सप्रेशन पे है ना, आप एकदम एकदम तने हुए और जो हमारे बी बीबीसी के जो जो थे एंकर्स की तरह, उनकी उनका एक्सप्रेशन ही ऐसा हो गया है।
बिल्कुल सही बात है। <laughs> आर्टिफिशियल सारा। हाँ, एंकर्स की तरह। <laughs>
और बाकी थोड़ा बहुत कराने में कोई हर्ज नहीं, कोई हर्ज नहीं।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
हाँ,
तो अ, अगर आप एक सॉन्ग गुनगुनाना चाहें, जैसे कि आप सिंगर भी हैं, तो कौन सा सॉन्ग है जो आपका मोस्ट फेवरेट सॉन्ग है जिसको आप अगर हमारे दर्शकों के लिए गाना चाहेंगे तो?
दर्शकों के लिए तो वो लोग तो कौन दिशा से हटते ही नहीं है, हाँ ना।
हाँ।
<clears throat> तो देखती हूँ वही गाना गा देती हूँ अगर, क्योंकि यही यही उनकी चाह है।
जी। हम्म।
और उसके बाद अगर आपको लगेगा, लेकिन अगर मैं गा पाई तो फिर भी <clears throat> इस पे गा सकती हूँ।
बिल्कुल गा पाएंगे मैम। हाँ। हम्म।
हम्म, आए हाँ।
हाँ।
गाऊँ?
जी।
पहली बार हम निकले हैं घर से, किसी अनजाने के संग हो। अनजाने से पहचान बढ़ेगी तो महक उठेगा तो रंग हो। महक से तो कहीं बहक न जाना, महक से तो कहीं बहक न जाना, ना करना मोहे तंग हो, तंग करने का तो से नाता है गुजरिया, तंग करने का तो से नाता है गुजरिया। हे ठहर ठहर ये सुहानी सी डगर जरा देखने दे।
क्या बात है, सुपर सुपर।
<laughs> नई जर्नी हाँ।
nadiya ke par से हट के थोड़ा अलग क्या आपको ज़्यादा पसंद है, वो एक बार हमारी जनता को, हमारे ऑडियंस को सुनना लगे।
हम्म, हम्म, किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है।
इस गाने को तो मतलब कि जितना सुना जाए उतना कम है, इतना मोटिवेटेड करता है हमें और इतना मोटिवेशन देता है।
हम्म, बिल्कुल।
और आपकी आवाज़ में सुन के तो और मज़ा आ गया।
<laughs>
अभी तक हमने मेल वर्जन में सुना था, फीमेल वर्जन में पहली बार आपके मुंह से सुन रहे हैं।
मैं बहुत सारे मेल वर्जन के गाने आजकल गाती हूँ, बहुत सारे।
अच्छा, तो जैसे?
हाँ, जैसे रफ़ी साहब के सारे गाने, किशोर दा के जो जो आते हैं, मतलब मुझे एक टाइम तक लोग कहते थे लड़के का गाना तुम क्यों गा रही हो, लेकिन अब और देखिए ट्रेंड आ गया
अच्छा। ट्रेंड आ गया। और आजकल सोशल मीडिया पे देखिए कि जो लड़के की वॉइस में लड़कियां रील्स बना रही हैं, गाने गा रही हैं।
गाने, हाँ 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 बिल्कुल।
अच्छा, तो ये जब आपने फिल्म साइन की तो आपके घर वालों का, आपके फैमिली का रिएक्शन क्या था?
नहीं, मेरी तो दीदी ने ही कराया था मुझे, है ना।
हाँ, जो लेकिन हाँ, हम्म,
और राजश्री प्रोडक्शन के लिए मतलब अच्छा, मेरे दोनों माँ बाप बहुत ही प्रोग्रेसिव थे, मतलब बिलीव नहीं करते थे लोग और कि इस ज़माने में ऐसे माँ बाप, उन्होंने हमें किसी काम के लिए नहीं रोका, बस ये बोला कि जो काम करो, लेकिन उसके लिए उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस है उसके लिए तैयार रहो बस।
जी। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म। जी।
इससे ज़्यादा नहीं नहीं तो मेरे डैडी और mummy hats off to them.
और फ्रेंड्स का आपके क्या रिएक्शन था जो आपके दोस्त यार थे?
हाँ हाँ मेरे हाँ उनका उनको तो मैं ऐसे ऊपर जाऊंगी तो उनको अच्छा ही लगेगा। और वही मेरी दोस्त हैं आज छः हम लोग छः के छः वही हैं नाइन्थ स्टैंडर्ड से।
जी। हम्म। अरे वाह! क्या बात है।
तो <laughs>
कभी कभी उनको लगा नहीं होगा कि शायद अगर साधना को फ़िल्म में काम मिल, मिला तो हम्म।
हाँ नहीं उनको उनको लगा लगा होगा कि एक चीज़ हुई थी आ, हम लोग बैठे थे अपने क्लासरूम में और बस अचानक बोर हो रही थी क्लास में बहुत मज़ा नहीं आता था पढ़ने वढ़ने में।
हम्म। हम्म हम्म जी।
तो वो बोली क्या कर रही है? एक मेरी फ्रेंड बोली और बड़ा गंदा सा वो क्लासरूम था बहुत ही गंदा था हमारे स्कूल का सबसे गंदा।
हम्म। हम्म।
तो उसमें बैठ के मैंने कहा देखना एक दिन मैं बॉम्बे जाऊंगी एक दिन मैं दिखाऊंगी। मेरी लाइफ ऐसे नहीं बनी है बस ऐसे गंदे कमरे में बैठ के निकल जाऊंगी।
हम्म। <laughs> जी।
नहीं मैं वो तो सब मेरी फ्रेंड्स हंसने लगी। तो कि उनमें से एक फ्रेंड ने बोला कि भैया इसकी बात को मजाक में मत लिया करो, इस सच कर देती है।
हम्म। हम्म। जो बोलती है कहीं सच हो जाए।
<laughs> हाँ तो एक चीज़ तो हो ही गई कि कम से कम आधा हिंदुस्तान तो मुझे जानता ही होगा।
आधा नहीं, पूरा हिंदुस्तान जानता है, हिंदुस्तान के बाहर के लोग भी जानते हैं। और जहाँ जहाँ हिंदी फ़िल्में देखी जाती हैं nadiya ke par, वहाँ ज़रूर देखी गई है और कई बार देखी गई है।
हम्म।
तो आइए आगे बढ़ते हैं और नदिया के उस पार के बाद अब हम बात करते हैं इस पार की कहानी की, जो कि साधना मैम लेके आ रही हैं आप सभी के लिए, जो आपसे वादा किया था। तो मैम थोड़ा सा रिवील कर दीजिए इनको।
हाँ देखिए मेरा बर्थडे है उन्नीस तारीख को। आप अगर हम मेरे पेज पे जाते हैं gunja के नाम से जो है sadhna Singh gunja ऑफिशियल, तो वहाँ मेरे ऑलमोस्ट दो दो लाख हैं लोग। तो उनमें से जितने भी एक्टिव हैं मैं चाहूँगी कि ये मैं बर्थडे पे अपने लॉन्च कर रही हूँ नाइनटीन को, और कोशिश भी करूँगी कि मैं एक घंटे के लिए ही सही आप लोगों से रूबरू आऊँगी लाइव लाइव।
लाइव।
और देखिए आप लोगों ने साथ दिया तो यूट्यूब चैनल में ऐसी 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 हंसी वाली बातें बताऊंगी आपको। और वो मतलब एक तरीका है कि आपके और करीब आने का।
क्या बात, क्या बात है। तो आप लोग जुड़े रहिए और बर्थडे आने वाला है मैम का, तो आ, हम सभी की तरफ से और टीम रेडियो अड्डा की तरफ से wish you very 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 happy birthday in advance.
Thank you.
और आपके लिए हम स्पेशल सरप्राइज गिफ्ट आपको पेश करेंगे बर्थडे वाले दिन के एक दिन पहले।
<laughs> हाँ तो
ये रहेगा रेडियो अड्डा की तरफ से आपके लिए।
thank you so much.
तो मैम आज की कहानी यही पर ब्रेक लेंगे और फिर नई कहानी के साथ, नए अध्याय के साथ हम मुलाकात करेंगे।
हम्म।
फिर से साधना मैम के साथ एक रूबरू करेंगे मुलाकात। तो बहुत कुछ है लेकिन हाँ जानना चाहिए और वो आप जानेंगे मैम के ही पेज पे, क्योंकि सारी कहानी यही हो जाएगी तो आप वहाँ नहीं जाएंगे।
बहुत कुछ है बताने को जो वो नहीं जानते, जो मुझे लगता है उनको जानना चाहिए। मेरी हाँ, इंस्टा पे आए आप, सब सबसे बेहतर है कि इंस्टा पे।
<laughs> जी, इंस्टा पे आए और आपके फ़ैन पेज पे भी जा सकते हैं वहाँ पे,
हाँ, वहाँ भी जा सकते हैं, इंस्टा पे भी जा सकते हैं, और फिर बाकी वहाँ पे बात करेंगे हम।
तो बिल्कुल वहाँ पे तो बहुत सारी चीज़ें आपको लाइव सुनने का मौका मिलेगा।
हाँ, यूट्यूब में तो डेफिनेटली मैं चाहूँगी कि सब लोग लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें, है ना?
तो बिल्कुल जब आप शुरू करेंगे तो सब आ जाएंगे आपके साथ।
हाँ हाँ।
<laughs> Thank you so much ma'am.
और नहीं होगा तो फिर मैं बंद कर दूंगी, और क्या।
नहीं नहीं, बंद नहीं, ये लोग सारे लोग बहुत आपका इंतज़ार कर रहे हैं और सबका सबको आपका वेट है कि आप कब जल्दी, कितनी जल्दी स्टार्ट करेंगे।
<laughs> हाँ।
और शिकायतें करते हैं लोग हमारे पेज पे, रेडियो अड्डा के पेज पे, कि आपने अभी तक इंटरव्यू पोस्ट नहीं किया। तो मैंने कहा अब बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा इंटरव्यू।
<laughs>
तो देखिए वो लोग खुद इतना वेट कर रहे हैं, तो जब आपका चैनल आएगा तो ऑब्वियसली सब वहीं पे जाएंगे।
Thank you.
तो thank you so much studio में आने के लिए मैम, और एक बार फिर से आपका शुक्रिया कि आपने इतना कीमती वक्त निकाल के हमारे स्टूडियो में आई और हमें समय दिया और इतनी अच्छी अच्छी बातें करी।
ऑडियंस से मिलना, हाँ, यही तो है, ये असली अवार्ड है मेरे। हाँ, thank you, thank you.
Thank you so much, thank you.
Radio Adda.